नमस्कार, मेरा नाम Udipt Aryan है, The India Top देख रहे हैं। सबसे पहले आप विजुअल्स देखिए, जाप कार्यालय में हम मौजूद हैं और यहाँ पर मिठाइयाँ खिलाई जा रही हैं। कारण है कि pappu yadav को बरी कर दिया गया है, उनका उनका जो केस है उसे क्वैश कर दिया गया है, बेल नहीं बल्कि उन्हें निर्दोष बताया गया है कोर्ट के द्वारा। प्रदेश अध्यक्ष राघवेंद्र कुशवाहा जी हमारे साथ मौजूद हैं। कैसे बेल मिला है, मतलब कैसे बरी किया गया है, माफ कीजिएगा, कैसे बरी किया गया है सर?
जैसा कि आपको पता ही है, बत्तीस साल पुराना मामला है। मामला तो पहले ही खत्म हो चुका था। कन्फ्यूजन का केस था, जो उस कन्फ्यूजन को तीन चार दिन में समाप्त कर लिया गया था। यह तो सरकार की राजनीतिक षड्यंत्र का परिणाम था कि हमारे नेता को बेवजह पाँच महीने जेल के शिक्षों में रहना पड़ा और बिहार सरकार और केंद्र सरकार चाह रही थी कि हमारा हमारी बदनामी जो pappu yadav जी के द्वारा, जन अधिकार पार्टी के द्वारा बार बार लोगों के बीच में उजागर किया जाता है, ये नहीं हो, इसलिए उनको जेल में डाला गया था। तो
और एक सवाल है सर कि अभी जैसा हमसे बात हुआ प्रेमरंजन यादव जी का, तो उनका कहना था कि पप्पू जी पहले पटना नहीं वैशाली जाएंगे, जहां पर उस बच्ची के साथ
जी बिल्कुल बिल्कुल, वैशाली में पिछले दिनों एक बच्ची के साथ में सामूहिक बलात्कार करके उसको, उसकी हत्या कर दी गई थी, उसको देखने जाएंगे। पार्टी ने पहले ही से संज्ञान ले रखा था, हम लोग की पार्टी की टीम भी वहाँ गई थी और उसके बाद लड़के की गिरफ्तारी भी हुई। हमारे टीम के जाने के तुरंत बाद उसकी गिरफ्तारी हुई है और नेताजी आज उस पीड़ित परिवार से जाकर के कल मिलेंगे।
उपचुनाव होने जा रहा है और ठीक उपचुनाव से पहले इस तरीके से pappu yadav बाहर आ रहे हैं। कांग्रेस और राजद कुशेश्वर स्थान में अलग अलग चुनाव लड़ रही है, क्या रोल रहेगा?
राजद ने गठबंधन धर्म का पालन नहीं किया है और ये राजद की पुरानी आदत रही है। हम कांग्रेस से कहेंगे कि आप एक व्यापक जनाधार वाली राष्ट्रीय पार्टी हैं, आप ही के नेतृत्व में इस देश में एक धर्मनिरपेक्ष हुकूमत को फिर से लाया जा सकता है और कांग्रेस पार्टी ही अपने अम्ब्रेला के नीचे संघर्ष के बुनियाद पर देश में सांप्रदायिक शक्तियों को परास्त करके नरेंद्र मोदी को शिकस्त दे सकती है। हम चाहते हैं कि बिहार के इस उपचुनाव से ही आप संदेश देना शुरू करिए। हमने खुला आमंत्रण दिया है कांग्रेस पार्टी को, कुशेश्वर स्थान में आपकी लड़ने की इच्छा है, आप लड़ें, हमारी पार्टी आपको पूरी तरह से समर्थन देगी। हमारी पार्टी भी तारापुर लड़ना चाहती है, आपसे अपेक्षा है कि तारापुर में आप हमको समर्थन दीजिए।
बस वो तिथि बता दीजिए जिस दिन pappu yadav इस कार्यालय में आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं।
कल संभवतः यहाँ पटना पहुँच जाएंगे और आपको सूचना मिल जाएगी आप लोगों को।
कल पहुंच जाएंगे। बिल्कुल।
हम बिहार के तमाम ऐसे लोगों को हम दिल से साधुवाद देना चाहते हैं जिनकी दुआओं के वजह से आज हमारे नेता बाहर आ रहे हैं। हम अपने बिहार के सभी साथियों को, जो हमारे जनाधिकार पार्टी के जितने भी संघर्षशील साथी हैं, जिनके संघर्षों का नतीजा है आज कि हमारे नेता बाहर हैं, हम उन सभी साथियों के प्रति भी आज दिल से आभार प्रकट करते हैं कि उनका संघर्ष आज रंग लाया है। बिहार के जनता की दुआओं का आज असर हुआ है। न्यायालय ने सत्य की जीत साबित की है।
जी। तो pappu yadav बरी हो गए हैं और कल इसी कार्यालय में, जाप कार्यालय में हो सकता है कि प्रेस वार्ता करे pappu yadav. पांच महीने उन्होंने जेल में बिताया, किस तरीके से उन्होंने संघर्ष किया, तबीयत खराब थी जिसके कारण उन्हें डीएमसीएच में रखा गया था। इन तमाम मुद्दों पर हो सकता है कि अगले 24 से 36 घंटों में जनता तक उनकी बात पहुंच सके। साथ ही साथ उपचुनाव को लेकर भी एक बड़ा ऐलान किया गया है। कांग्रेस को सपोर्ट यानी उनके साथ चुनाव लड़ने को तैयार है जाप। इस पर कांग्रेस की क्या प्रतिक्रिया आती है यह भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप बने रहिए The India Top के साथ। धन्यवाद।